के से क, के ए से का। क्या हो रहा है उधर?
मजा नहीं आ रहा।
दोस्तों ये वीडियो आपके लिए खास होने वाली है। क्यों खास होने वाली है वीडियो के एंड में आपको पता चल जाएगा।
समझ रहे हो?
चलो छोड़ो, इंतजार खत्म हुआ, आपको बता ही देता हूँ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बारहखड़ी की स्पेलिंग बिना याद किए ही लिखने वाले हैं, और वो भी एक ट्रिक के माध्यम से। कोड वर्ड है, आप उसको अगर याद कर लेते हैं तो उसके बाद आप क से लेकर ज्ञ तक की बारहखड़ी की स्पेलिंग आप बहुत ही आसान तरीकों से लिख सकते हैं। तो दोस्तों देखिए ये ट्रिक क्या है। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, बस अ आ ई की आपको स्पेलिंग याद कर लेनी है, यानी कि स्वर की स्पेलिंग आपको याद कर लेनी है। उसके बाद ककहरा चुटकियों में बन जाएगा, यानी कि बारहखड़ी फट से बन जाएगा, आपको कुछ नहीं करना होता है। दोस्तों ये हमारा फर्स्ट ट्रिक क्या है, यहाँ पर फर्स्ट स्टेप क्या है आप यहाँ पर देख लीजिए। सबसे पहले आपको यहाँ पर बारह के लिख देना है। के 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 के। बहुत डिफिकल्ट था यार,
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, ऊपर वाले सारे वर्ड्स को कॉपी पेस्ट करना है। कैसे कॉपी पेस्ट करना है मैं आपको बताता हूँ। के से हो गया क, के से हो गया का, इतना तो सबको पता रहता है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
अब इसके बाद ट्रिक क्या है मैं आपको बताता हूँ। ऊपर वाले सारे वर्ड्स को आपको कॉपी पेस्ट करना है। कैसे करना है, यहाँ पर आई को यहाँ पर उतार देना है, के आई से की, डबल ई को यहाँ पर उतार देना है, के डबल ई से बड़ी की, फिर यहाँ पर यू को उतार देना है, के यू से छोटा कु, फिर यहाँ पर डबल ओ को यहाँ पर उतार देना है, के डबल ओ से बड़ा कु, फिर उसके बाद आपको ई को यहाँ पर उतार देना है, के ई से के, फिर उसके बाद आपको उसी तरीके से ए आई को उतार देना है, के आई से के, उसके बाद आपको ओ को उतार देना है, के ओ से को, उसके बाद फिर आपको ए यू को उतार देना है, के यू से को, फिर उसके बाद आपको ए एन को उतार देना है, के ए एन से कंग, फिर उसके बाद आपको ए एच को उतार देना है, के एच से क। हो गया सिंपल।
मज़ा आया।
आप इसी ट्रिक को यूज़ करके क से लेकर ज्ञ तक के बारहखड़ी को आप याद कर सकते हैं, उसके स्पेलिंग को याद कर सकते हैं।
मज़ा आया।
दोस्तों I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं कोई वीडियो में कोई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।